असलाम लेकुम मेरी धर्ती मेरी दुनिया के साथ मैं हूँ नाजिया अक्रम शेक साधी की एक हिकायत है कि एक लड़के को अपने चचा के मरने पर बहुत सारा माल तरके में मिला वो कहते हैं ना माले मुफ दिले बेरहम तो कुछ ऐसा ही उस लड़के ने भी किया उसने दोनों हातों से ये मालो दौलत आयाशी में उड़ाना शुरू कर दी एक बज़र्ग ने उससे नसीहत की कि एए बेटे आमदनी से जादा खर्च करना नहीं चाहिए उसका नतीजह हमेशा बुरा होता है उस नौजवान ने बुज़र्ग को जवाब दिया कि आज के अराम को छोड़कर कल के घम में दुबला होना हमाकत है उसने बुज़र्ग की नसीहत को एक कांसे सुना और दूसरे से निकाल दिया हुआ यूँ के कुछ अर्सा बाद नौजवान बिलकुल कंगार हो गया उसने तमाम जायतात फजूर्ची में जाया कर दी और टुकड़े टुकड़े का मोहताज हो गया यहां तक के उसके कपड़ों में भी पैवन लगने लगे उस वक्त बुज़र्ग शख्स ने सोचा कि इसे एहसास दिलाया जाए कि उन्होंने उसी दिन की तरफ इशारा किया था मगर यह सोचकर खामोश हो गए कि इस हालत में उनकी बात नौजवान के जख्मों पर नमक शड़कने के बरावर होगी और उसके दुख में इदाफा होगा बहुत अच्छी बात मैंने आपको बता दी लेकिन आप देखें आज के प्रोग्राम की चंजल किया आपको पता है कबाब का नाम कैसे पड़ा नहीं पता कुछ पता नहीं होता चले मैं बता देती हूँ एक शख्स ने किसी से पूछा कब खाओ उसने जवाब दिया अब खाओ यह कब और अब मिलकर कबाब बन गया पर जिसके जिकर से ही मों में पानी भराता है यह तो कबाब हर तरह के ही लजीज होते हैं लेकिन पिशावर के चबली कबाब का जाइका ही सबसे जुदा है उसे चबली कबाब क्यों कहा जाता है भला यह आपको आम खाने से मतलब है या पेड़े गिनने से किसी भी वज़ा से कहा जाता हूँ हमें क्या हमें तो कबाब खाने से खर्स है जी हाँ ये मैं नहीं कहती ये वो लोग कहते हैं जो कबाब बनाते और जो खाते हैं देखते हैं चपली कबाब पर किये रिपोर्ट पिशार की तकरीबन हर बाजार में चपली कबाब की दुकाने मौजूद हैं मक्कई के आटे, केमे और मुक्तलिब मसालों से बनने वाली मजदार कबाब बनाने वाले अक्सर दुकानदार नसल दर नसल इस कारुबार से वबस्ता है चपली कबाब पिशावर समयत मुक्तलिब अलाकों में बनाए जाते हैं, जो अपनी जाकी के वज़े से दुन्या बर में मशूर है यही वज़ा है कि कबाब लोग शौक से काते हैं बहुत ज्यादा लोग आता है, हम भी अभी कसखानी से आए कि हम आज़ेज़ा कबाब काते हैं, बहुत मज़ेदार से जाकब होता है बलड पेशर का मर्ज आम होने के वज़े से अब यह कबाब चल्बी के बज़ाए कुकिंग आल में बनाए जा रहे हैं जिस के लिए डीसियों ने बाकाइदा इलामिया भी जारी किया है गरों में महमानों के तवाज़ों के लिए कबाब आडर पर भी बनवाए जाते हैं जबकि स्पेशल कबाबों में अंडा भी इस्तिमाल किया जाता है चपली कबाब एक सस्ता और लजीज पक्वान है जिसके जाइके और शोहरत की वज़से तसे मुकामी शेरी इसे शोक सकाते हैं बलकि इसे कानी के लिए दीगर अलाकों से लोग भी पिशावरता रुख करते हैं अंग्रेजी का महावरा है यह महावरा एसी सिचुएशन में बोला जाता है जब किसी जगा पर बहुत सारा पानी मौझूद हो लेकिन वो इस्तमाल के काबिल आओं कुछ ऐसी ही सूर्टेहाल का सामना है जैकब अबाद में रहने वाले लोगों को वेसे तो इस वक्त पूरे मुल्क में ही पानी का मसला है लेकिन जैकब अबाद में तो इतनी देर से यह मसला हल होने में नहीं आ रहा आपको पता है वहाँ कितनी देर से पानी का मसला हल नहीं हो रहा पूरे 60 साल से ऐसा नहीं है कि किसी ने इस मसले को हल करने की कोशिश नहीं की पर की है जनाब, वाटर फिल्टरेशन के बड़े बड़े प्लांट भी लगाए गए हैं लेकिन फिर भी साफ पानी लोगों को मिल ही नहीं रहा तो इसकी क्या वज़ा हो सकती है? देखते हैं इस रेपोर्ट से ये सुरत आल है कि डेट महीने दे पानी नहीं मिल रहा अवाम सकत प्रेशान है, पानी खरीदने पर मजबूर है तीन लाख अबादी वाले शहर जैकवाबाद के अवाम का साथ साला पुराना मीठे पानी का मसला हल ना हो सका शहरी पानी के कत्रे कत्रे के लिए त्रपने लगे साबका दोरे हकोमत में सवा अरब की लागत से बनाए जाने वाला मुल्क का दूसरा बड़ा मेगा प्रॉजेक्ट वाटर स्प्लाइ स्कीम से भी शहरी फाइदा हासिल ना कर पाई जदीद मशीनिरी से त्यार करता वाटर फिल्टरेशन प्लांक का इफ्टता माच 2008 में साबक सदर जनर्र प्रवेज मुशरफ ने किया तो शहरीों की उम्मीद थी कि इनका पानी का मसला हल हो गया और इन्हें मिनरल पानी जैसा साफ और शफाफ पानी फ्राम होने लगा मगर बद किसमती से जिमेगा प्राजेक्ट ना एहल टीमो के एहलकारों के हवाले कर दिया जिरों ने एक साल के अंदर ही पुरे निजाम को दरहम बरहम कर दिया जैका बाद वालों पर पानी के लिए तो इसको आपने देखते हैं अभी आप इसको एक साल तकरीब हो गये हैं डिट साल तबाव बरबाद हो गया वह स्कीम और शहरी पानी की बून्त की खातर तडपने लगे जेल के नाम से ही एक ऐसी जगा का तसवर जहन में बनता है जो बहुत तंगो तारीक और खौफनाक होती है लेकिन ये तो जेल की जाहरी शकल है ना जेल का एक अच्छा पहलू भी है और वो ये कि ये एक तरह का स्कूल भी होती है जहां मुझरिमों की इसलाह की जाती है तरकी आफ्ता मुमालिक में तो जेलों का तसवर बाखे एक तरवियत गाहों के तौर पर लिया जाता है वहाँ जाने के बाद मुझरिम को सुधारने की हर मुम्किन कोशिच की जाती है उन मुमालिक की जेलें भी किसी आलेशान होटल से कम नहीं होते जहां कैदियों को हर तहा की सहुलियात दस्तियाब होगी है और पाकिस्तान की चलो का हाल? भई वो तो किसी से ढखा शुपा ही नहीं है कहें जिनों ने सुदर ना हो वो कही भी सुदर सकते हैं लेकिन मैं आपको बताती हूँ एक ऐसी जेल के बारे में जो हकीकत में स्कूल बन गई ये जेल स्कूल में कैसे कनवर्ट हुई? इसकी दास्तान बेहत दिल्चस्त है ये दास्तान जाने के लिए आपको देखना होगी ये रिपोर्ट अगर हम वाजी के दरीचों में जहांकर देखें तो बहुत सी हस्ती हैं जिनकी बहादरी और जुरुत काबल तारीफ है जिनके किस्से पढ़कर हमारे दिल में वतने अजीज और दिन इसलाम के लिए एक जोश और जजबा पैदा होता है इनी हस्तियों में से एक नामरा एहम्द खांक हरल का भी है जिनोंने दिन इसलाम की खातर लार बर्कले से जंक की आपका तालुक चक जामरा से है आप एक नेक और पारसा आदमी थे आपने पंजाब में मुस्लमानों के दिल में दिन इसलाम की अहमियत को जिन्दा किया और इन में जोश को ताजा किया ताके वो अपने हग की खातर गैर मुस्लम से अपना हग हासल कर सके और खुले आम दिनी आहकामात पर अमल कर सके आपने दिने इसलाम का पर्चम अंग्रेज दौर में बुलंद किया दौराने जंग आप ही के करीबी साथियों ने आपसे दोका किया और जैदाद के लालच में आकर इन्हें हालते निमाज में शहीद कर दिया उस वक्त लाड बर्कले ने सदर कुगेरा में अपनी जाती जेल बनाई हुई थी जहां वो मुसल्मानों को कैद रखता था अब वहां सकूल बनाया गया है एमद खांखल की याद आज भी हमारे दिलों में जिन्दा उता बिन्दा है लाड बर्कले ने धाई सो साल पहले जो जेल बनाई थी इसकी दिवारें चोड़ी बुलंदो बाला और काफी मद्बूत है इस जेल के चार कोने हैं चारों कोनों में चार मोर्चे बनाए गए है मोर्चे स्कोर्टी के लिए बनाए गए थे अंग्रेज फाज हर वक्त इन मोर्चों में अलर्ट रहती ताके लाड बर्कले पर कोई मुस्लमान हमला ना कर सके ये भी बताया जाता है कि जब एमद खांखर्ल शहीद हुए तो इनका साथ जेल के मेंड गेट पर लटका दिया गया कुछ दिनों बाद एक मुस्लमान चौकीदार ने अपनी जान पर खेल कर आपका सार गेट से उतार कर मुस्लमानों के हवाले कर दिया एमद का खर्ल एक नडार और गयूर सिपास लार थे उन्होंने दीने हक की खातर अपनी जान की पर्वा किये वगएर लाड बरकले का मुकाबला डट कर किया और बातल से लड़ते लड़ते जामे शहादत नोश फरमाया उनकी याद आज भी हमारे दिलों में जिन्दा और तबिंदा है तरीख हैसे अजीम मुजादों को सुनेरी इलफाज में ताहयात लिखती रहेगी कैमरा टीम मंचा नवीद और सिजाद अली के साथ कामरान सिकंदर दुनिया नियूज उकाड़ा नाजरीन अब वक्त है थोड़े से इंतजार का क्योंकि हमें लेनी है एक छोटी सी ब्रेक लेकिन ब्रेक पर जाने से पहले देखते हैं एक तस्वीर जी हाँ वही जिसे आपको पहचाना है के ये किस जगा की है तो आप देखें इतस्वीर हम आते हैं ब्रेक से